ओम जय श्री हरि विष्णु। जय माता रानी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, सनातन धर्म में अमावस्या तिथि का बहुत अधिक महत्व माना गया है और शास्त्रों के अनुसार हर महीने की जो अमावस्या तिथि होती है पितरों को समर्पित होती है और ये तिथि माँ लक्ष्मी को भी अत्यंत ही प्रिय होती है। तो इसलिए इस दिन अपने पितरों के निमित्त दान करने से, तर्पण करने से, किसी पवित्र नदी में अपने पितरों को स्मरण करते हुए स्नान करने से पितृदोषों से मुक्ति मिलती है, पितर प्रसन्न होते हैं तो जीवन में सफलता की प्राप्ति होती है। जीवन में कोई भी कष्ट हो, अगर पितरों की कृपा प्राप्त हो जाती है तो कष्टों से मुक्ति मिल जाती है। इसलिए इस दिन विशेष रूप से अपने पितरों को स्मरण करके उनके निमित्त दान करना चाहिए, उनकी आत्मा की शांति के लिए तर्पण और श्राद्ध कर्म भी जरूर करने चाहिए। और जैसे कि अमावस्या तिथि माँ लक्ष्मी को भी अत्यंत प्रिय है, तो इस दिन माँ लक्ष्मी के मंत्रों का जप करने से और कुछ विशेष उपाय करने से माँ लक्ष्मी की स्थिर कृपा हमें प्राप्त होती है, मतलब स्थायी रूप से माँ लक्ष्मी का वास हमारे घर में हो जाता है। तो आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ Vaishakh मास की अमावस्या के बारे में। Vaishakh मास की अमावस्या तिथि कब है, अमावस्या तिथि कब प्रारंभ होगी, कब समाप्त होगी और स्नान दान का शुभ मुहूर्त क्या होगा, किस दिन हमें पितरों के निमित्त दान या तर्पण इत्यादि करना चाहिए। और बहुत से भक्त ऐसे भी हैं जो अमावस्या तिथि का व्रत धारण करते हैं, तो अमावस्या का व्रत कब रखा जाएगा। और हाँ, इस बार की जो अमावस्या है विशेष रूप से बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस दिन वर्ष का पहला सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है। तो सूर्य ग्रहण कब से कब तक रहेगा, किन किन नियमों का आपको पालन करना चाहिए सूर्य ग्रहण में और किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, अमावस्या पर आप क्या करें, ये संपूर्ण जानकारी आपको आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो को पूरा जरूर देखिए और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक भी जरूर कीजिए, क्योंकि आपके लाइक्स, आपके कमेंट्स ही मेरे लिए एकमात्र जरिया हैं जिनसे मुझे पता चलता है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगती है और आपके लिए ये वीडियो उपयोगी है। तो अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक तो ज़रूर ही किया करें। इसके साथ ही कमेंट बॉक्स में माता रानी के नाम का जयकारा भी ज़रूर लगाएं, इससे आपको सकारात्मक ऊर्जा की प्राप्ति होती है। और अगर आपका कोई भी सुझाव हो, कोई भी प्रश्न हो या कोई भी विशेष वीडियो देखना चाहते हैं तो इसके लिए भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। तो इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। तो सबसे पहले जानते हैं कि अमावस्या तिथि कब प्रारंभ हो रही है और कब समाप्त हो रही है। देखिए, अमावस्या तिथि प्रारंभ हो जाएगी 19 अप्रैल को सुबह ग्यारह बजकर तेईस मिनट पर और समाप्त होगी 20 अप्रैल को सुबह नौ बजकर इकतालीस मिनट पर। तो इस बार की जो अमावस्या है दो दिन मान्य होगी, क्योंकि देखिए 19 अप्रैल को पूरी तरह से, मतलब पूरे दिन की अमावस्या है, इसलिए 19 अप्रैल को भी अमावस्या मानी जाएगी। पितरों के निमित्त अगर आप कोई भी तर्पण इत्यादि करना चाहते हैं, श्राद्ध कर्म इत्यादि करना चाहते हैं तो वो दोपहर में किया जाता है। तो ऐसे में 19 अप्रैल को पितरों के निमित्त तर्पण इत्यादि किया जा सकता है। और जो भक्त अमावस्या का व्रत धारण करते हैं 19 अप्रैल को अमावस्या का व्रत रखा जाएगा।
20 अप्रैल को सूर्योदयकालीन तिथि है अमावस्या की, तो वैसे तो ये पूरे दिन ही मान्य होगी, लेकिन विशेष रूप से जो स्नान किया जाता है, जैसे कि पवित्र नदियों में स्नान करने का विधान हमारे शास्त्रों में पूर्णिमा तिथि और अमावस्या तिथि पर बताया गया है। तो अमावस्या का जो स्नान होगा वो 20 अप्रैल को होगा, क्योंकि इसी दिन सूर्योदयकालीन अमावस्या तिथि हमें प्राप्त हो रही है। तो ब्रह्म मुहूर्त में आप स्नान कर सकते हैं और जो भी आप दान करना चाहते हैं इस दिन सूर्योदयकालीन तिथि में आप दान कर सकते हैं। वैसे दान आप 19 अप्रैल को भी कर सकते हैं और 20 अप्रैल को भी कर सकते हैं। और अमावस्या में जो पीपल की पूजा की जाती है वो आप 20 अप्रैल को करेंगे, क्योंकि इसी दिन हमें सूर्योदयकालीन अमावस्या तिथि प्राप्त हो रही है। तो 20 अप्रैल को पीपल की पूजा की जाएगी। स्नान अगर आप गंगा स्नान करना चाहते हैं या घर में भी अमावस्या का स्नान करना चाहते हैं तो इसके लिए आप 20 अप्रैल को गंगा स्नान कर सकते हैं। और अमावस्या तिथि पर जो दीपदान किया जाता है विशेष रूप से बहुत महत्वपूर्ण होता है, तो इसलिए अमावस्या का दीपदान 19 अप्रैल को किया जाएगा, क्योंकि इस दिन शाम के समय संध्याकालीन अमावस्या तिथि आपको प्राप्त हो रही है। तो पितरों के लिए भी अगर आप दीपदान करते हैं तो आप 19 अप्रैल को कर सकते हैं, और अगर आप 19 अप्रैल को नहीं कर पाते हैं तो 20 अप्रैल को भी कर सकते हैं। चाहे तो आप दोनों ही दिन कर सकते हैं, 19 और 20 अप्रैल दोनों दिन की ही अमावस्या मान्य है, तो आप दोनों दिन कर सकते हैं, लेकिन 19 अप्रैल को जरूर कीजिए। Vaishakh मास की अमावस्या तिथि पर विशेष रूप से सत्तू का दान दिया जाता है, इसलिए इस अमावस्या को सतुआई अमावस्या भी कहा जाता है। तो आप चाहें तो जौ या फिर चने का सत्तू दान कर सकते हैं किसी ब्राह्मण को, किसी जरूरतमंद को, जिसे भी आप दान कर पाते हैं। और पितरों की कृपा पाने के लिए आज के दिन ब्राह्मणों को भोजन जरूर कराना चाहिए। और इसके अलावा घर में जो भी आप भोजन बनाते हैं उसमें से गाय को, कुत्ते को, कौवे को भोजन जरूर दीजिए। तो 19 अप्रैल और 20 अप्रैल दोनों दिन में किसी भी दिन आप कुत्ते, कौवे और गाय को भोजन दे सकते हैं, ब्राह्मण को भोजन करा सकते हैं, क्योंकि दान देने के लिए और ब्राह्मण भोज कराने के लिए दोनों ही दिन श्रेष्ठ हैं। दोस्तों, अमावस्या की तिथि बहुत महत्वपूर्ण होती है किसी भी प्रकार के कष्ट से मुक्ति पाने के लिए। अगर कोई भी समस्या आपकी बहुत समय से चली आ रही है और समाप्त नहीं हो रही है, तो ऐसे में हर अमावस्या पर अगर आप गंगा स्नान करते हैं तो निश्चित ही आपको समस्याओं से मुक्ति मिलती है। गंगा स्नान नहीं कर पाते हैं तो घर में भी गंगा जल मिश्रित जल से स्नान कीजिए और ब्रह्म मुहूर्त में स्नान कीजिए, क्योंकि अमावस्या का जो स्नान होता है ब्रह्म मुहूर्त में करते हैं तो उसका ज़्यादा फल प्राप्त होता है। लेकिन अगर आप किसी भी कारणवश ब्रह्म मुहूर्त में नहीं कर पाते हैं तो प्रयास कीजिए सूर्योदय से पहले कर पाएं। और हाँ, स्नान करने के बाद दान जरूर करना चाहिए। मतलब जब आप स्नान कर लेते हैं, भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित कीजिए, घर के मंदिर में पूजा कर लीजिए, उसके बाद दान की सामग्री निकालिए। अब जैसे कि बहुत से भक्तों के प्रश्न आते हैं कि अमावस्या पर किन चीज़ों का दान करना चाहिए। देखिए, अमावस्या पर वैसे तो किसी ब्राह्मण को घर बुलाकर भोजन कराना चाहिए, लेकिन अगर आप ऐसा नहीं कर पाते हैं तो ब्राह्मण के निमित्त भोजन की कच्ची सामग्री निकाल दीजिए। मतलब खाने में जो भी चीज़ें प्रयोग की जाती हैं, जैसे कि आटा, दाल, सब्जियां, चावल, कोई भी चीज़ जो आप दान करना चाहते हैं, फल का दान कर सकते हैं, वस्त्रों का दान कर सकते हैं, अपनी सुविधा के अनुसार, सामर्थ्य के अनुसार धन का दान भी कर सकते हैं। और जैसे कि अभी गर्मी का मौसम है तो आपको दान में ज़्यादातर ठंडी चीज़ें या गर्मी में प्रयोग करने वाली चीज़ों का दान करना चाहिए।
जैसे कि आप जूते का दान कर सकते हैं, छाते का दान कर सकते हैं, सूती वस्त्रों का दान कर सकते हैं, तो अपनी सामर्थ्य के अनुसार आप दान कर सकते हैं जितनी भी आपकी क्षमता हो। लेकिन दान निकालना जरूर है, इस बात का ध्यान रखिए। अपना भोजन करने से पहले आपको दान की सामग्री निकाल देनी है, अगर आप ब्राह्मण भोजन नहीं करवा पाते हैं तो। और हाँ, दान निकालने के बाद जितनी जल्दी हो सके किसी ब्राह्मण को या किसी धर्म स्थान में भिजवा दीजिए। मतलब बहुत समय तक अगर घर में सामग्री पड़ी रहती है तो उसका भी आपको दोष लगता है। तो प्रयास करना चाहिए, एक बार दान निकल गया तो जितनी जल्दी हो सके जिसे दान करना है उसे दान कर दीजिए। और दान निकालने के बाद सबसे पहले घर की छत पर जाकर पक्षियों के निमित्त आप दाना पानी ज़रूर डाल दीजिए, चींटियों के निमित्त थोड़ा सा आटा और शक्कर डाल दीजिए, गाय को गुड़ और रोटी खिला दीजिए। देखिए विशेष क्या होता है, मतलब जो विशेष तिथियां होती हैं जैसे कि अमावस्या है, पूर्णिमा है, इसमें अपना भोजन करने से पहले अगर हम कुछ जीवों को भोजन करा लेते हैं तो इसका फल बहुत अधिक प्राप्त होता है। वैसे आप दिन में किसी भी समय गाय को, चींटी को, कौवे को भोजन दे सकते हैं, लेकिन प्रयास कीजिए कि अपना भोजन करने से पहले ही आप कुछ जीवों को भोजन करा दें। और हाँ, एक और चीज़ जो कि मैं आपको हर बार बताती हूँ कि घर की साफ सफाई अमावस्या के दिन विशेष रूप से करनी चाहिए। मतलब घर में जो अच्छी तरह से साफ सफाई होती है वो महीने में एक बार कम से कम अमावस्या पर ज़रूर होनी चाहिए। तो इस बार जो अमावस्या गुरुवार को प्राप्त हो रही है, आपको सूर्योदयकालीन प्राप्त हो रही है, लेकिन गुरुवार के दिन घर की साफ सफाई नहीं की जाती है। तो ऐसे में बुधवार के दिन ही घर की साफ सफाई की जाएगी। और जो भी घर में जाले उतारने हैं या जो भी कबाड़ा आपको घर से निकालना है, जो भी टूटी फूटी चीज़ें हैं आपके घर में जो कि आपके घर में नेगेटिविटी क्रिएट कर रही हैं, आप उन्हें बुधवार के दिन ही घर से बाहर निकाल दीजिए। कबाड़े में बेच सकते हैं, किसी को दे सकते हैं अगर किसी को देने लायक है तो। लेकिन ध्यान रखिए, हर बार की अमावस्या पर कोई भी कबाड़ा घर में है तो उसे ज़रूर निकाल देना चाहिए। और हाँ, अमावस्या तिथि पर विशेष रूप से घर के मुख्य द्वार की सफाई की जाती है, तो घर के मुख्य द्वार की सफाई भी आप बुधवार के दिन कर सकते हैं और जल का छिड़काव भी कर सकते हैं। गुरुवार के दिन अपने घर के मुख्य द्वार की मतलब थोड़ी बहुत साफ सफाई तो हम करते ही हैं, वो आप कर लीजिए, जल का छिड़काव ज़रूर कीजिए गुरुवार के दिन भी। और घर के द्वार पर कोई भी मांगने वाला आता है, कोई चाहे जीव हो, कोई जंतु हो या फिर कोई भी याचक हो, तो ध्यान रखिए घर से खाली ना जाए, इस बात का ध्यान रखिए। आपके पास जो भी देने लायक चीज़ें हैं, जो भी आप दे सकते हैं, ज़रूर आप उन्हें दीजिए। जैसे कि गाय आती हैं, आप उन्हें रोटी दे सकते हैं, कुत्ते आते हैं, आप चाहे तो उन्हें दूध पिला सकते हैं, रोटी दे सकते हैं। इसी प्रकार से अगर कोई भी मांगने वाला आता है तो यथाशक्ति धन या फिर वस्त्रों का दान कर सकते हैं, अन्न का दान कर सकते हैं। आज जितना हो सके दान करना चाहिए। और अमावस्या तिथि है तो विशेष रूप से जब घर की साफ सफाई आप कर लेते हैं, स्नान कर लेते हैं, उसके बाद से पूरे घर में गंगा जल का छिड़काव कीजिए या फिर शुद्ध जल में थोड़ी सी हल्दी और तुलसी का पत्ता मिलाकर इससे भी आप पूरे घर में छिड़काव कर सकते हैं। घर का शुद्धिकरण हो जाता है, इससे घर में जो भी नकारात्मक ऊर्जा होती है वो निकल जाती है और सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश हो जाता है। आज घर में आपको कपूर अवश्य प्रज्वलित करना चाहिए। आप चाहें तो गूगल की धुनी भी कर सकते हैं, लौंग और कपूर जलाकर भी पूरे घर में धुनी कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिए, आज घर में धुनी करना अत्यंत ही श्रेष्ठ माना जाता है, इससे पितर प्रसन्न होते हैं। प्रयास करना चाहिए कि सुबह जब आप पूजा करते हैं उस समय भी धुनी कर दें और शाम के समय संध्या काल में भी धुनी करें। और 19 अप्रैल और 20 अप्रैल दोनों ही दिन शाम के समय घर के मुख्य द्वार पर सरसों के तेल का या तिल तेल का दीपक अपने पितरों को स्मरण करते हुए जरूर प्रज्वलित कीजिए। इससे आपके पितरों की कृपा आपको प्राप्त होती है, पितृ दोषों से मुक्ति मिलती है। और दीपक प्रज्वलित करते समय अपने पितरों का ध्यान कीजिए। और हाँ, जो भी आपकी परेशानी हो, जैसे कि बहुत समय से अगर आप परेशानी में हो तो अपने पितरों का ध्यान करते हुए अपने दोनों हाथ जोड़कर पितरों से क्षमा प्रार्थना कीजिए कि जाने अनजाने किसी भी प्रकार से अगर मुझसे या मेरे परिवार से कोई भी भूल चूक हुई हो तो हे पितृदेवता, आप सब हमें क्षमा करें और हम पर कृपा करें, हमारी परेशानियों को दूर करें। आपके इतना कर लेने मात्र से ही आपके पितरों की कृपा आपको प्राप्त होने लग जाती है, आपके पितर प्रसन्न हो जाते हैं और आपके जीवन से जो भी परेशानियां हैं धीरे धीरे स्वतः ही समाप्त हो जाती हैं। तो ये कार्य आपको आज जरूर करना चाहिए। हर अमावस्या पर नियमित तौर से अपने पितरों को स्मरण करते हुए दीपदान करके उनसे क्षमा प्रार्थना करना चाहिए। और शाम के समय संध्या काल में घर के ईशान कोण में, घर के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक प्रज्वलित करके माँ लक्ष्मी के मंत्रों का अधिक से अधिक जप करना चाहिए। कनक धारा श्री सूक्त का पाठ अगर आज के दिन आप करते हैं तो माँ लक्ष्मी स्थिर रूप से आपके घर में वास करती हैं। जब पितर और देवता सभी प्रसन्न हो जाते हैं तो जीवन की परेशानियां स्वतः ही धीरे धीरे समाप्त हो जाती हैं। तो ये है अमावस्या से संबंधित जानकारी और आने वाली वीडियो में सूर्य ग्रहण से संबंधित संपूर्ण जानकारी मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ, क्योंकि ये वीडियो पहले ही बहुत लंबी हो चुकी है और अगर मैं सूर्य ग्रहण की जानकारी भी इसमें दूंगी तो काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो आने वाली वीडियो सूर्य ग्रहण से संबंधित है, ज़रूर देखिए। मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।